Uttarakhand में चुनाव में अब कुछ ही समय बचा है। झबरेड़ा विधानसभा झबरेड़ा विधानसभा में इस बार मुकाबला दिलचस्प देखने को मिल रहा है। बसपा प्रत्याशी Aditya Brajwal door to door जाकर प्रचार कर रहे हैं। किस तरह का समर्थन मिल रहा है, कुछ लोग मौजूद हैं, माहौल जानने की कोशिश करेंगे। झबरेड़ा विधानसभा का क्या माहौल है? क्या नाम है आपका?
जी नूर हसन जी।
भूषण भाई, किस तरह का माहौल है झबरेड़ा में इस बार?
बहुत बढ़िया अच्छा माहौल है जी। इस बार आदित्य बृजवाल जी भाई साहब का माहौल है जी। बसपा।
बसपा का माहौल है, क्या कहेंगे आप?
बहुजन समाज पार्टी बहुत मजबूत स्थिति में है और बहुत अच्छे मतों से जीत रही है, क्योंकि हमारे यहाँ कोई भाजपा ने और कांग्रेस ने कभी विकास किया ही नहीं। मान्य मुद्दे हमारे बहुत से मुद्दों पर तो इन्होंने कुछ छोड़ा ही नहीं बीजेपी वालों ने।
मुद्दे मुद्दे क्या हैं?
क्या छोड़ा मुद्दे? बेरोजगारी है, शिक्षा पे है, स्वास्थ्य पे है, कोई भी मुद्दा इन्होंने करा क्या?
विधायक देशराज कर्णवाल रहे हैं बीजेपी से यहाँ पे, उन्होंने क्या विकास नहीं कराया?
कोई विकास नहीं करा। आप सड़कों से आ, आ रहे हैं, देख रहे हैं क्या विकास है।
एक युवा साथी मौजूद है, क्या कहेंगे? क्या नाम है आपका?
विष्णु कटारिया मेरा नाम है और गांव शेरपुर है।
हाँ, क्या कहेंगे, किस तरह के मुद्दे हैं यहाँ पर?
मुद्दे तो बहुत हैं जो जिन पे ये लोग अमल नहीं कर पाए। पार्टी चाहे किसी की भी हुई है, अगर हमारी पार्टी रही है, बहुजन समाज पार्टी रही है, तो मुद्दे हल भी हुए हैं। हमारे विधायक हमारे तीन बार रहे हैं और विकास भी करा है, विकास के नाम से जाने जाते हैं माननीय हरिदास जी। और बहुत सारे मुद्दे हैं, कुछ अभी जनप्रतिनिधि हमारे बीच में आ रहे हैं, घर घर जा रहे हैं, अब वो सब लोगों को बता रहे हैं कि भाई अब बीजेपी को वोट करना, अब कांग्रेस को वोट करना, लेकिन उनके पास बचा कुछ नहीं है जिससे वो अपना वोट मांगने का अधिकार।
तो किस बार इस बार झबरेड़ा से किसी जा रहे हैं, किसका माहौल है?
झबरेड़ा से तो भाई आदित्य बृजवाल जीतेंगे, ये तो निश्चिंत, क्योंकि ये जो ये बहुमूल्य क्षेत्र है, बसपा का क्षेत्र है और बसपा के यहाँ वोट बहुत भारी है।
क्या क्या कहेंगे आप?
लेखराज मेरा नाम। यहाँ से आदित्य ब्रजवाल बहुत भारी मतों से जीत रहे। युवा हाँ, युवाओं की धड़कन, पढ़ा लिखा बाबा साहब ने कहा था कि शिक्षा शेरनी का दूध है, जो पिएगा वही गुर्रा होगा। हमारे लिए काम करेंगे, हमें पूरा विश्वास है, भारी मतों से जीतेगा।
आदित्य ब्रजवाल पढ़े लिखे हैं, युवा हैं और इनके लिए काम करेंगे। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम प्रद्युमन कुमार है।
क्या कहेंगे, किस तरह का माहौल है इस बार झबरेड़ा में?
बहुजन समाज पार्टी बहुत मजबूती से जीत रही है इस बार।
बहुजन समाज पार्टी
अजी बहुत उनके बहुत भारी मतों से
जी, आदित्य ब्रजवाल बहुत बढ़िया वोटों से जीत रहे हैं।
आदित्य ब्रजवाल जीत रहे हैं, इनका मानना यह है। क्या कहेंगे, क्या नाम है भाई आपका?
सोनू प्रधान बसवागढ़ी कश्यप समाज से आता हूँ। जिस तरह से आदित्य भाई को अब की बार सर्व समाज का समर्थन मिल रहा है, उसी के आधार पर मैं कहना चाहता हूँ कि 2022 की जो हमारी विधानसभा की सीट है तो बहुजन समाज पार्टी और आदित्य भाई बहुत भारी मतों से जीत रहे हैं।
झबरेड़ा से आदित्य ब्रजवाल के साथ टक्कर में कोई नहीं है। क्या कहेंगे, क्या नाम है आपका?
बिलाल।
बिलाल भाई, क्या कहेंगे, किससे मुकाबला मान रहे हैं यहाँ पे? किसकी कौन कौन अभी माहौल किसका है?
तो हम किसी तो नहीं मान ले तो, तो जीत हमारी चल रही। हाथी हर जगह कहीं भी हम ही जीत रहे बड़े ऑटो तो।
अजी किसका मुकाबला कर रहा हम?
बड़े तो जीत रहे हैं।
आप एक बार
क्या कहेंगे, क्या नाम है आपका?
रवि वर्मन जी एक तरफा जीत रहे जी आदित्य ब्रजवाल।
क्या मुद्दे हैं, किस बात को लेके आदित्य ब्रजवाल को वोट कर रहे हैं लोग?
इस आदित्य ब्रजवाल युवा साथी है और सभी मुद्दों को मतलब कि जानते हैं, ये शिक्षा का, बेरोजगारी का और स्वास्थ्य का, वे सभी मुद्दे।
यहाँ यहाँ पिछले 2017 में देशराज कर्णवाल बीजेपी से विधायक थे, उन्होंने विकास कार्य काफ़ी कराया। उनका कहना है कि सबसे ज़्यादा विकास कराया है।
कुछ नहीं किसी ने कार्य करा, कुछ नहीं करा कार्य उन्होंने।
बाकी अब फिलहाल राजपाल और जाति वे दो चौधरियों के पुतले हैं, उन्होंने लोग सब समझ गए, उनकी कोई राजनीति नहीं है यहाँ, मान सम्मान की लड़ाई है। आदित्य भाई भारी मतों से यहाँ विजय हो रहे हैं।
एक मुस्लिम युवक साथ में है।
अब की अब की अब की बार आदित्य भाई सब समाज को साथ लेकर चल रहे, ये, ये नहीं देख रहे कि हिंदू है मुस्लिम है, इस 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 तरफ सब समाज झुक चुका है। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ, बीजेपी पार्टी हिंदू मुस्लिम के उस पर आधार पर चुनाव लड़ रही है, बाकी और कुछ नहीं देख रही। अब की बार हिंदू हो या मुस्लिम हो, सब समाज आदित्य भाई के साथ है। आदित्य ब्रजवाल अब की बार यहाँ बहुत भारी मतों से जीतने के कगार पर है।
आदित्य ब्रजवाल जीतने की कगार, मतलब इस बार बहुत अच्छे वोटों से जीतने जा रहे हैं झबरेड़ा से, इनका ये कहना है। आपका क्या नाम है?
आज मेरा नाम मुजीब है। मैंने
मुजीब भाई, कैसा विधायक देखना चाहते हैं इस बार?
बहुत अच्छा विधायक है ये।
अब News World India की टीम लाठर देवा हुण गांव में आई है। यहाँ किस तरह का माहौल है, झबरेड़ा विधानसभा में पड़ता है। आदित्य ब्रजवाल जो हैं बसपा से प्रत्याशी हैं, वो डोर टू डोर जाकर प्रचार कर रहे हैं। पहले उनसे बात करते हैं, फिर और भी लोग मौजूद हैं उनसे बात करेंगे। क्या कहेंगे, किस तरह के मुद्दे हैं, किस तरह का समर्थन मिला आदित्य भाई?
देखिए, झबरेड़ा विधानसभा के मुद्दों की मैं बात करूं तो झबरेड़ा विधानसभा में सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी का मुद्दा। आज मैं देखता हूं कि युवा रोजगार के लिए दर बदर भटक रहा है। मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूं, यदि मैं विधायक बना तो मैं अपने स्थानीय युवाओं के लिए कम से कम सत्तर परसेंट रोजगार जो यहाँ की कंपनियां स्थानीय कंपनियों में कराने का काम करूँगा। और दूसरा यहाँ पर मुद्दा है स्वास्थ्य का मुद्दा। कोरोना महामारी में हमने देखा कि स्वास्थ्य व्यवस्था बहुत ही ख़राब स्थिति में थी। मैं आपको कहना चाहता हूँ, यदि मैं सत्ता में आया तो मैं यहाँ पर सरकारी हॉस्पिटल बनाने का काम करूँगा।
बेरोजगारी की बात की इन्होंने कि युवाओं को रोजगार देना सबसे प्राथमिकता होगी इनकी। और जिस तरह की कोरोना महामारी में लोगों को अस्पताल नहीं मिले, सबसे पहला इनका काम होगा कि स्वास्थ्य व्यवस्था को सही करना। कुछ लोग और मौजूद हैं, अखलाक भाई मौजूद है, जिला पंचायत सदस्य हैं, क्या कहेंगे, किस तरह का समर्थन मिल रहा है आदित्य ब्रजवाल को?
अजी मैं ज़्यादातर बोलना नहीं जानता, मैं आदित्य भाई के साथ में दिलो जान से खड़ा हूँ। मेरा गांव अस्सी परसेंट मुस्लिम आदित्य भाई के साथ हूँ, बसपा के साथ
अस्सी परसेंट मुस्लिम आदित्य भाई के साथ है क्षेत्र में, और बाकी क्षेत्र में आप वर्करी कर रहे हैं, डोर टू डोर जाकर प्रचार कर रहे हैं, किस तरह का समर्थन मिल रहा है?
जी। मेरा गांव पांडे जनता से बहुत बढ़िया हिसाब समर्थन मिल रहा है जी। आदित्य भाई विधायक बनने को जा रहे हैं
आदित्य ब्रजवाल विधायक बनने को जा रहे हैं।
जी।
आपका क्या नाम है, क्या कहेंगे, किस तरह का समर्थन मिल रहा है?
हाँ बोलो जी। जितने भाई के साथ है जी वो बसपा में। हाँ वोट भी नहीं देंगे और हमारे गांव का वोट ठीक ठाक मिल जाए बढ़िया।
कुछ साथी और मौजूद है, क्या कहेंगे, क्या नाम है आपका?
मुन्ना।
मुन्ना भाई, किस तरह का समर्थन मिल रहा है आदित्य ब्रजवाल को?
आदित्य विजयवार के साथ है हम तो, दिल जान से।
क्या इस बार विधायक बना रहे हैं उन्हें?
बिल्कुल सौ के सौ परसेंट।
क्या कहेंगे आप?
बाजी हाथी वाले के ला रहे हम तो, वोट भी हाथी को देंगे।
आप
हम भी क्या नाम बसपा के ला रहे हो दिलो जान से।
तो आप देख सकते हैं कि किस तरह का माहौल है लाठर देवा हुण में। देखा हमने, लोगों का साफ तौर से कहना है कि इस बार जो है युवा साथी हैं आदित्य ब्रजवाल, उनके प्रति माहौल बना हुआ है झबरेड़ा विधानसभा में और उनको जिताने की यहाँ की जनता काम करेगी। लेकिन ये आने वाली दस मार्च को पता चलेगा कि झबरेड़ा का विधायक कौन होता है। अपने सहयोगी विनोद चौधरी के साथ मैं Mohammad Azeem, News World India, Haridwar, Jhabrera.